तो दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं, sanatan धर्म दुनिया के सबसे प्राचीनतम धर्मों में से एक है और इसके जड़ों की गहराई हमारी कल्पना से भी परे है। Story Gems के आज के एपिसोड में हम sanatan धर्म के दस ऐसे देवी देवताओं के बारे में जानेंगे जो भारत से छह हज़ार किलोमीटर दूर जापान में सैकड़ों सालों से पूजे जाते रहे हैं। प्रथम पूजनीय विघ्नहर्ता गणेश, इन्हें जापान में कांगीतेन के नाम से जाना जाता है। देवों के देव महादेव भगवान शिव, इन्हें जापान में डाइकाकुतेन के नाम से जाना जाता है। सृष्टि के पालनकर्ता भगवान vishnu, इन्हें जापान में नारायण तेन के नाम से जाना जाता है। ब्रह्मांड के जन्मदाता ब्रह्मदेव, इन्हें जापान में बोन तेन के नाम से जाना जाता है। देवों के अधिपति भगवान indra, इन्हें जापान में ताइसाकुतेन के नाम से जाना जाता है। पाप पुण्य और कर्मों के निर्णायक yamraj, इन्हें जापान में एमातेन के नाम से जाना जाता है। दुनिया के सभी सुखों को प्रदान करने वाली माँ laxmi, इन्हें जापान में किचिजोतेन के नाम से जाना जाता है। ज्ञान, विद्या और कला की अधिष्ठात्री देवी महासरस्वती, इन्हें जापान में बेंजाइतेन के नाम से जाना जाता है। संसार के सभी खजानों के स्वामी भगवान kuber, इन्हें जापान में भीष्मोनतेन के नाम से जाना जाता है। यज्ञों के प्रमुख देवता अग्निदेव, इन्हें जापान में कातेन के नाम से जाना जाता है।